आज हम आपको review tab के proofing blog के सभी options की जानकारी दे रहे हैं आपकी द्वारा बनाए गए किसी भी document में अगर किसी भी तरह की कोई भी spelling mistake या फिर grammar mistake होती है तो उसे सही करने के लिए आप spelling check grammar option का उपियो कर सकते हैं जिसकी मदद से आप अपने document में spelling and grammar दोनों को ही check कर सकते हैं और साथ ही सही spelling चुंग कर गलक spelling को replace भी कर सकते हैं thesis option की मदद से आप MS Word में किसी भी शब्द का कोई भी समान अर्थ खोच सकते हैं word count की मदद से आप जान सकते हैं कि आपने document में total कितने pages लिखे हैं कितने world type की हैं, कितने character बिना space के लिए हैं, कितने character with space के हैं और कितने paragraph आपने अपने document में लिया हैं और कितनी line आपने अपने document में लिखे हैं तो चलिए अब इन सभी option को practical तरह से समझते हैं तो दोस्तों proofing block का use करने के लिए आपको जाना होगा review tab पर और review tab पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा proofing block का सबसे पहले option के अगर हम बात करें तो यह है हमारा spelling and grammar का जिसकी shortcut की आप देखेंगे आपर F7 अगर आप F7 दबाएंगे तो भी यह option आपके सामने represent हो जाएगा और यह तो आप यहाँ पर click करके इस option का use यहाँ पर कर सकते तो इस option का use करने से पहले हम अपने documents में कुछ spelling mistake कर लेते हैं जैसे मालेजे हम यहाँ पर provides की spelling mistake कर देते हैं यहाँ पर हम professionally की spelling mistake कर देते हैं और इसके अलावा हम कुछ sentence mistake भी कर देते हैं जैसे हमा लेजे, हम यहाँ पर कुछ space दे देते हैं, जैसे हम यहाँ पर हमने एक extra space दे दिया, और उसके लावा यहाँ पर भी हमें एक space दे देते हैं, document में हम यहाँ पर you पो cut कर देते हैं, ताकि यह spelling हमारी mistake हो जाए, और नीचे की तरफ आप देखेंगे, यहाँ पर भी document आपको दिखाए दे रहा है, इसकी भी हम यहाँ पर you की spelling mistake कर देते हैं, अब दोनों ही same words की मैंने spelling mistake क्यों की है, इसके बारे में हम आगे बात करें, इसक पर automatically represent हो रही है, इसके लावा अगर आप document में यहाँ पर देखेंगे, तो document में भी आप देख सकते हैं, यहाँ जहाँ जहार red line आ रही है, वो सभी spelling mistakes हैं, और इसके लावा जहाँ पर आपको blue line दिखाए दे रही है, वो यहाँ पर grammar mistake है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो भी हमने यहाँ पर bullet inspiring लिखी है, इसकी जगाँ पर यहाँ पर तीनों में से कोई भी word यहाँ पर use कर सकते हैं, और उसके ही नीचे आप देखेंगे, provides की नीचे भी आपको तीन suggestion word आपको दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें से आप इन तीनों words का भी यहाँ पर use कर सकते है और इसके लावा आप यहाँ पर देखेंगे, आपको एक sound option भी दिखाई दे रहा है कि जैसे आप इस पर click करेंगे, तो यह पूरी की पूरी line आपको यह read करके दिखाएगा, जैसे हम यहाँ पर click करके आपको दिखा देते हैं, यानि कि आप यहाँ पर read करके भी देख सकते इसके अलावा आप देखेंगे जो हमरी next spelling mistake थी, यानि जो हमने professionally की spelling यहाँ पर mistake की थी, वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी, यानि यह automatically next error पर जम कर जाएगा और आपको बताएगा कि यहाँ पर यह spelling भी आपकी mistake है, आप क्या इसे भी correct करना चाहते हैं, अगर आप इसे correct करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप इसके suggestion word पर click कर देंगे, तो आपकी यह spelling यहाँ पर correct हो जाएगा, तो यहाँ पर माल लीजिए, हम इसे ignore करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो spelling हमने लिखी है, हम यही spelling यहाँ पर रहने देना चाहते हैं, हम यहाँ पर कोई भी suggestion word को use नहीं करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर ignore once पर click कर सकते हैं जैसे हमने आप पर ignore once पर click किया तो आप देखेंगे यहाँ पर professionally की जो spelling थी उसके नीचे जो red line आ रही थी वो यहाँ पर हच चुकी है इसके बद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा documents का यानि document की spelling आपर mistake है और नीचे भी document की spelling आपर mistake है अब माल लीजे हमारी documents में काफी सारे ऐसे words आते हैं जिसमें माल लीजे हमने same words को लिखा हुआ और सभी words के नीचे red line आपकी आ रही है हम चाहते हैं कि एक बार में हम इन सभी words को ignore करना चाहते हैं ताकि जब भी हम यह spelling अपने document में type करें तो कोई भी error यानि spelling error यहाँ पर दिखाई ना दे तो उसके लिए यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक option दिखाई देगा ignore all का इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ही documents की जो spelling थी वो यहाँ पर गलत होने के बावजूद भी जो red line यहाँ पर represent हो रही थी वो यहाँ से ignore हो चुपी यानि कि वो यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर इसने एक और paragraph को find किया है जिसमें आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर space को extra increase किया था यानि हमने यहाँ पर एक space बना दिया था जिससे sentence mistake हो गया था तो इसको आप यहाँ पर click करके ठीक कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर ग्रामर्स की कुछ settings open हो जाएगे और इसमें आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफी सारे options हैं जिन पर यहाँ पर click का निशान आपको दिखाई दे रहा है यानि कि जितने भी grammar mistakes हैं जैसे माल लिजे हम यहाँ पर capsulize की बात करें कि capsulize में अगर कोई भी grammar में mistake होता है तो यह उसे भी find करें और यहाँ पर उसे correct करने का आपको suggestion represent करें उसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर यह सारी settings हैं आप यहाँ पर जो भी settings अपने हिसाब से करना चाहें वो यहाँ पर कर सकती हैं तो हम इसकी settings को यहाँ पर by default रहने देते हैं और अगर माल लिजए आपने कोई settings यहाँ पर छेड़ दिये तो reset all पर click करके अपनी settings को वापस से reset कर सकती हैं तो फिलाल हम इसे यहाँ पर cancel करते हैं तो cancel करने के बाद हम यहाँ पर इसके दिये गए suggestion word पर यहाँ पर click कर देते हैं जैसे हम यहाँ पर suggestion word पर click करते हैं तो आप देखेंगे नीचे की तरफ हमने एक नाम लिका था आराध्या और यहाँ पर आप देखेंगे उसकी भी यहाँ पर spelling error आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है और अब आप देखेंगे आराध्या के just नीचे no reference information आपको दिखाई दे रहा है अब यह no reference information इसलिए आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि आराध्या का मतलब English dictionary के अंदर कोई भी word नहीं होता यानि कि आराध्या का कोई भी मतलब English के अंदर नहीं होता इसलिए यहाँ पर आपके सामने no reference information आपको दिखाई दे रहा अब माल लीजे मैं यह चाहता हूँ कि जब भी मैं अपने document में ये नाम लिख हूँ तो ये बार-बार हमें spelling error ना दे तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक और option दिखाई देगा add to dictionary इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक information आ जाएगी जिसमें आपके सामने लिखा होगा spelling and grammar check is complete यह इसलिए लिखा है क्योंकि हमारे पूरे document में जिकने भी spelling mistakes थी इसने वो सभी spelling mistake यहाँ पर चेक कर लिए है तो यहाँ पर हम इसे OK बटन पर क्लिक कर देते हैं OK बटन पर क्लिक करने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जब भी मैं यहाँ पर आराध्या टाइप करूँगा तो यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी error represent नहीं करेगा जैसे माले जाम यहाँ पर टाइक कर के आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने दुबारा से आराध्या टाइप किया है और आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी red line यहाँ पर represent नहीं हो रही है तो इस तरीके से आप spelling and grammar option का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं next option की और next option है हमारा thesis अब इसका use किस तरीके से किया जाता है जैसे मालेजम इसमें से किसी भी word को चुनते हैं मालेजम ने powerful को यहाँ पर select कर लिया और powerful को select करने के बाद हम यहाँ पर thesis option पर click करते हैं जैसे हम यहाँ पर thesis option पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ से powerful से related words आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा यानि powerful के जितने भी similar words होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे इसके इलावा अगर आप किसी और word को find करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर इसे attack करके कोई भी दूसरा word find कर सकते हैं करने के बाद यहाँ पर find वाले बटन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे documents के जितने भी similar words थे वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे तो इस तरीके से आप 3 search option का यहाँ पर यूज कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं next option की तो आप देखेंगे next option है वो है हमारा word count word count में आप देखेंगे आपर आपके सामने एक dialogue box अपर हो जाएगा word count statics के नाम से और इसका जो basically use किया जाता है वो आपके पूरे documents में हर एक चीज़ की information आपको represent करता है जैसे मालेजर में आपर pages की बात करते हैं तो हमने अपने पूरे documents में जितने भी pages लिये होंगे वो सभी pages आपको यहाँ पे दिखाई देंगे तो इस document में हमने केवल एक page लिया है इसलिए यहाँ पर एक आपको दिखाई दे रहा है जैसे मालेजर हम बात करें video provides की तो video और provide यह दो words हो गए हमारे तो इसी तरीके से हमने पूरे documents में जितने भी words यहाँ पे type कर रहे हैं उन सभी words को count करके आपको बता रहा है कि आपने टोडी कितने words अपने documents में type कर रहे हैं इसी तरीके से अगर हम बात करें character no space की तो character basically क्या होता है जैसे माल लीजें यहाँ पर galleries लिखा हुआ है तो G-A-L-L यानि जो एक-एक words है यह सभी आपके characters हैं जिसमें आपके comma, inverted quotes वगरा यह सभी count किये जाते हैं तो इन सभी को count करके यह आपके सामने represent कर रहा है कि आपने total कितने character लिए हैं बिना space के तो इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर that complaint के बीच में यहाँ पर हमने एक space लिया हुआ है तो यहाँ आपको बता रहा है कि अगर आप बिना space के इन characters को count करते हैं तो वो जो words होंगे वो लगबन इतने होंगे इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर character with space की तो यहाँ पर आपको बता रहा है कि जो भी यहाँ पर space दिया गया है यानि yours और documents के बीच में जो space है यह उसको भी count करके आपको represent कर रहा है इसके अलावा अगर हम next option की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास total जो paragraph है वो 5 paragraph आपको दिखाई दे रहा है तो paragraph के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने 1, 2, 3, 4 और या नीचे देखें 5 5 paragraph यहाँ पर ले रखें और उसके वालावा हमारे documents के कोई और paragraph यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए यहाँ पर आपके सामने 5 paragraph आपको दिखाई दे तो lines की अगर हम बात करें तो हमने total 17 lines यहाँ पर ले हुई है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई देंगी जिसके लिए हमने यहाँ पर line numbers insert किया हुआ है जिससे आपको count करने में कोई भी दिक्कत ना हो आप देख सकते हैं यहाँ पर 17 lines हमने यहाँ पर insert कर रखें इसके बाद अगर हम यहाँ पर enter करते हैं और 18 line में हम यहाँ पर कुछ type क करते हैं जैसे माली जी हम यहाँ पर type करते हैं documents तो document type करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारी एक line और add हो चुकी है और word count पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस line को count कर लिया और यहाँ पर paragraphs को भी इसने increase कर दिया और यहाँ पर words मे इंक्रिमेंट हो चुका है तो इस तरीके से आप अपने documents ने pages verse, character with space, without space, paragraph और line सभी की information आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके नीचे आप देखेंगे आपको एक और option दिखाई देगा include, text boxes, footnote and add note यानि कि अभी जो हमारे पास documents की information है जिसके अंदर text boxes और footnote और add नहीं है अ अगर हम इस पर click कर देते हैं तो आप देखेंगे हमारी यहाँ पर values increase हो चुकी है यानि कि अब इसने जो भी हमारे documents के अंदर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ जो भी हमने documents के अंदर यहाँ पर end note या और footnote का यहाँ पर use किया हुआ है या जो भी हमने आप text box के अंदर इतने भी text हमने आप टाइप कर रहे हैं उन सभी text को भी यहाँ पर count करके आपको बता रहा है कि आपके पूरे documents में तो वो सभी information भी यहाँ पर add हो जाएंगी अगर आप नहीं चाहते हैं कि text boxes और footnote और note में जो भी information हमने लिखी है उसको यहाँ पर count करें तो stick mark को यहाँ प आपके द्वारा लिखे गए किसी भी text या किसी भी paragraph को पढ़कर सुनाएं तो इस case में आप MS Word के read aloud option का उप्योग कर सकते हैं जिसमें आप अपने हिसाब से पढ़ने की speed को कम या जादा कर सकते हैं और साथ ही आप voice को भी change कर सकते हैं यदि आप चाहते हैं कि आपका document को email व परा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें और बैल आइकन को जरूर दबैल तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं MS Word में read allowed option का उप्योग करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा यहाँ पर review tab पर और यहाँ पर आपको देखेंगे, आपको एक block दिखाई देगा, speech block और इसके अंदर आपको option मिलेगा read allowed read allowed option का उप्योग करने के लिए आपको केवल read allowed option पर click करना है, आपके जो भी document अपने page पर यहाँ पर लिखा होगा, वो automatically read होना start हो जाएगा तो read allowed का मैं आपको इwस दिखा देता हूं, आपको ध्यान रखना है, जहाँ से आपको अपना document रीड कराना है, सबसे पहले आपको अपने cursor को वहाँ पर click करना है, और उसके बाद आपको read allowed पर click करना है, जैसे main लिजिए मैं आप aç on read allowed पे click करते हैं, और यहाँ पर आपको और यहां पर आपको दिन्हें दिख्धा देगा stop option. इसपर जैसी हम क्लिक करेंगे, तो यहां से हमारा voice control होगा, यहां से हम प्ले मिंडे कर सकते हैं, और यहीं से इसको पॉस कर सकते हैं. मैं और पर फिर से अपको प्ले मिंडे दिखाता हूं तो जो भी हमारा current में paragraph होगा, उस paragraph को छोड़ करके, यह हमारे next paragraph को read करना start कर देगा, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, अभी हम लोग जो read करा रहे थे, वो पहले वाले paragraph को read करा रहे थे, और इसके बाद मैं चाहता हूँ कि इस paragraph को छोड़ करके, यह दूसरे paragraph आपको रीड करें तो इसके लिए आपको यहां पर जा करके next पर क्लिक करना होगा तो आप देख सकते हैं यहां पर next paragraph हमारा रीड होना स्टार्ट हो चिप गए तो इसी तरीके से आप इस paragraph को छोड़ करके पहले वाले paragraph को रीड कराना चाहते हैं तो आपका डॉक्मेंट पिछले वाले paragraph को रीड करना शुरू कर देगा मैं आपको यह भी दिखा देता हूं एक बार क्लिक करके आप यहां पर देख सकते हैं हमारा पिजला पैरग्राफ यहां पर रीड होना शुरू हो गया तो इस तरीके से आप इन दोन आप्शन का यहां पर यूज कर सकते हैं इसके जस्ट बगल में आप देखेंगे यहां पर आपको एक सेटिंग्स का ओप्शन दिखाई देगा इ तो आप देख सकते हैं इसके स्पीड काफी फास्ट होगी रीडिंग में और इसके बाद अगर आप इसे कम करना चाहते हैं तो वापस से स्पीड को आप यहां से कम कर सकते हैं और जैसी प्ले बारे बटन पर हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं बहुत ही slowly हमारा document read हो रहा है इसके नीचे जब एक और option आपको दिखाए देगा voice selection का यहाँ पर आप click करके यहाँ पर तीन voice selection आपको दिखाए दे रहे हैं जिसमेंसे आप किसी भी voice को use कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं हमारी जो भी voice थी वो एक female की voice थी अगर आप चाहते हैं कि आपका जो भी document है वो कोई mail यहाँ पर read करें तो उसके लिए आप यहाँ पर पहले वाले option को चुन सकते हैं और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर play वाले बटन पर click करेंगे तो आपका document male voice में read होना start हो जाएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह read होना शुरूर हो गया इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर सुसेन को select करते हैं तो यहाँ पर जो voice आएगी वो female की voice आएगी मैं थोड़ी से speed को increase कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर play वाले बटन पर click करता हूँ आप देख सकते हैं जहां जहां से हमारा document read हो रहा है और वहाँ वहाँ से हमारा वो text highlight भी होता चला जा रहा है तो इस तरीके से आप MS Word के read allowed option का यहाँ पर use कर सकते हैं आज हम आपको review tab के language block के सभी options की जानकारी दे रहे हैं यदि आप चाहते हैं कि आपके document में कोई paragraph या कोई line किसी और भाशा में बदल जाए तो यह काम आप MS Word के translate selection की मदद से कर पाएंगे लेकिन यदि आप चाहते हैं कि आपका पूरा का पूरा document किसी और भाशा में translate हो जाए तो उसके लिए आप MS Word के translate document option का use कर सकते हैं आपको Google पर जाकर किसी भी data को translate करने की कोई भी आवश्यक्ता नहीं है यह काम आप MS Word में रहते हुए दिये गए feature translate की मदद से कर सकते हैं और self-proofing language की साहता से चुने गए भाशा में यदि कोई गलती होती है तो यह option आपको remember कराता है और आपकी गलती को दर्शाता है ताकि आप अपनी गलती सुदार सके language preference की साहता से आप MS Word के application की भाशा को बदल सकते हैं जैसे यदि आप MS Word के सभी option जैसे tab, menu और option इन सभी को किसी और भाशा में बदलना चाहते हैं तो यह कार आप language preference की मदद से आसानी से कर सकते हैं तो चलिए इन सभी option को practical तरह से समझते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें और bell icon को जरूर दबाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं Language block का use करने के लिए आपको जाना होगा review tab पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं Language में आपको translate और language के नाम से दो option आपको दिखाई देंगे सबसे पहले हम बात करते हैं translate option की Translate option में आप देखेंगे सबसे पहला option आपको दिखाई देगा translate selection का तो इस option का use करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक paragraph को insert कर लेते हैं मालीजे मैं ने rend command चुला कर यहाँ पर कुछ paragraph insert कर लिए हैं और इसमें से मालीजे मैंने पहले paragraph को यहाँ पर select किया है और अब मैं इसको translate करना चाता हूँ किसी दूसरी भाशा में तो उसके लिए हम यहाँ पर जाएंगे translate option पर और यहाँ पर आपको select करना है सबसे पहला option translate selection का इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर right side में translator के नाम से एक dialogue box open हो जाएगा इस dialogue box में आप देखेंगे from में आपको English दिखाई दे रही है क्योंकि हमारी यह जो भाशा है वो English है यहाँ पर कोई दूसरी language चाहते है तो आप इसके drop down पर click करेंगे drop down पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफी सारी languages मिलेंगी जैसे आप देख सकते हैं Greek हो गई, गुजराती हो गई, या फेड, होसा हो गई, इसी तरीके से हिंदी हो गई, और भी बहुत सारी languages आपको यहाँ पर मिलेंगे इसी तरीके से आप किसी और भाशा में अगर आप इसे change करना चाहते हैं तो उस भाशा को आप यहाँ पर select करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो language थी, वो यहाँ पर translate हो चुकी है तो फिलाल हम इसे हिंदी में ही change करेंगे, यहाँ पर हम हिंदी को select करते हैं और हिंदी को select करने के बाद जैसे आप insert बटन पर यहाँ पर click करेंगे तो insert बटन पर click करते ही, आपका जो paragraph था, वो यहाँ पर translate हो जाएगा जैसे मैंने यहाँ पर click किया, तो आप देख सकते हैं हमारा जो select paragraph था, उसका translation यहाँ पर complete हो चुका है इसी तरीके से, मैं एक बार control Z करके, इसको वापस से English में convert कर देता हूँ और उसके just bagal में आप देखेंगे, आपको एक और option दिखाई देगा, document का इस पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने from में detect language आ रही है, यानि कि यहाँ पर आपने जो भी भाषा लिखी है, वो भाषा यह automatic detect कर लेगा और उसके बाद आप इसे जिस भाषा में translate करना चाते हैं, उसको आपको यहाँ पर select करना होगा तो मालीजे हम यहाँ पर हिंदी को ही select करके रखते हैं, और यहाँ पर हम translate वाले बटन पर click कर देते हैं जैसे हम translate बटन पर click करेंगे, तो आप देख सकते हैं, यह पूरा का पूरा document ही हमारा हिंदी में translate हो चुका है तो इस तरीके से आप MS Word में किसी भी भाषा को translate कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से इसके बाद हम बात करते हैं next option की, तो review tab पर जैसे हम click करेंगे, इसके बगल में आप देखेंगे, आपको एक और option दिखाई देगा, language settings का इस पर जैसे आप click करेंगे, तो सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, set proofing language, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर एक dialogue box उपन हो जाएगा, और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी languages मिलेंगी, जिसमें से यहाँ पर आप देख सकते हैं, त्री languages पर यहाँ पर blue color का निशान आपको दिखाई देगा, सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है English India, दूसरा English United Kingdom और तीसरा English United States, यानि MS Word में यह तीनों ही languages आपको by default दिखाई देगी, इसके अलावा अगर आप किसी और भाशा को यहाँ पर default करना चाहते हैं, तो आप आपको उस भाशा को सेलेक करके, यहाँ पर नीचे दिए गया option, set as default पर क्लिक करना होगा, जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे, तो आपकी यह जो language होगी, वो by default यहाँ पर set हो जाएगी, इसी तरीके से आप देखेंगे, आपको यहाँ पर दो option भी दिखाई दे रहे हैं, सब यह option उसको check नहीं करने देगा, इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे, आपको एक और option दिखाई देगा, यहाँ पर detect language automatically का, तो यहाँ पर यह automatic detect कर लेगा, इन तीनों languages को, अगर आपने इन तीनों languages में कोई भी data यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यह automatically उस language को यहाँ पर detect कर लेगा, तो इस तरीके से आप इसकी default settings यहाँ पर कर सकते हैं, हम फिलाल इसके अंदर कोई भी settings नहीं कर रहे हैं, हम इसे cancel कर रहे हैं, और इसके बाग हम वापस से language पर जा करके, नीचे की तरफ आप देखेंगे, आपको एक option मिलेगा, language preference का, हम इसको select करते हैं, इस पर जै आते हैं, आपके पूरे document में, चाए वो home tab हो, चाए वो insert tab हो, यह जितने भी options आपको दिखाई दे रहे हैं, यह सभी options आपको हिंदी में दिखाई दे, तो उसके लिए आपको वहाँ पर अपनी भाशा को install करना होगा, तो उसे install किस तरीके से करते हैं, मार लीज़ हम चले जाते हैं, review tab पर, और यहाँ पर हम select कर लेते हैं, language preference, language preference select करने के बाद आप देखेंगे, right hand side में आपको option दिखाए देगा, add a language का, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, तो आपके सामने यहाँ पर काफी सारी language दिखाई देगे, जिस भी language में आप अपने पूरे software को convert करना चा अगर आप चाते हैं कि आप अपनी भाशा को यहाँ पर बदलना चाते हैं, तो आपको language को select करके सिर्फ यहाँ पर install पर click करना होगा, तो यह basically कुछ समय लेगा, और कुछ समय के बाद आपको अपने software को एक बार बंद करके दुबारा से on करना होगा, जैसे ही आप दुबार इस ब्लॉक के सभी options की जानकारी दे रहे हैं, यदि आप MS Word में काम करते हैं वक्त किसी particular word या paragraph को explain करते हुए कुछ extra लिखना चाते हैं और साथ ही आप यह भी चाते हैं कि वह document में दिखाई ना दे, तो उसके लिए आप comments option का उप्योग कर सकते हैं, तो चलिए इन सभी options को practical तरह से समझते हैं, comment option का use करने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर example के लिए एक document insert किया हुआ है, और यहाँ पर हम किसी भी word या किसी भी paragraph को define कर सकते हैं comments के माध्यम से, जैसे माल लीजे हम यहाँ पर तीसरे paragraph पर जाते हैं, और यहाँ पर हमने style को यहाँ पर select किया, style को select करने के बाद, आपको जाना है यहाँ से review tab पर, और review tab पर जैसे आप जाएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर आपको एक blog दिखाई देगा, comments का, और यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा, new comments का, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, तो आप देखेंगे, आपका वो comments यहाँ पर hide हो जाएगा, और उसके बाद जैसे आप mouse का cursor इसके उपर ले कर जाएंगे, तो आप देखेंगे, आपका वो word यहाँ पर highlight हो जाएगा, जिसके उपर comment लगा हुआ है, इसी तरीके से आप और भी किसी word या किसी भी paragraph के उपर, इस पर click करने के बाद आप देखेंगे, हमारे सामने फिर से एक dialogue box open हो गया, और यहाँ पर भी हम rating से related कोई भी comment type कर लेते हैं, तो माल लिजे हमने यहाँ पर comment type कर दिया, और उसके बाद इसे भी हमने यहाँ पर cancel कर दिया, cancel करने की बाद हम चाते हैं, कि हमारे जो भी comments है, यह स हम पहले वाले comments के उपर click करते हैं, और यहाँ पर click करने के बाद अब हम चाते हैं, कि हम next वाले comment पर jump करना चाते हैं, तो उसके लिए आप देखेंगे, यहाँ पर show comment के विलकुल उपर आपको एक option दिखाए देगा next का, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, ह पिछले वाले comments पर यहाँ पर पहुँच चुके हैं, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर आपको एक और option दिखाए देगा, delete comments का, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपका comment आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, इसके बाद आप देखेंगे, आपके सामने इसका एक option है, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो वापस से आपका comment यहाँ पर hide हो जाएगा, और वापस से जैसे आपका comment यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, अब यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा, इस arrow पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आपको एक और option दिखा से close कर सकते हैं या तो यहाँ से क्लिक करके आप इसे close कर सकते हैं तो इस तरीके से आप comments option का यहाँ पर use कर सकते हैं आज हम आपको review tab के tracking and changes block के सभी options की जानकारी दे रहे हैं यदि आप अपने system को किसी अने user के साथ share करते हैं और अगर आपके word document में दूसरे user ने कोई editing या change कर दिया हो तो उसे आप कैसे track कर सकते हैं accept या reject कर सकते हैं तो चलिए इन सभी option को practical तरह से समझते हैं MS word में tracing option का use करने के लिए आपको जाना है review tab पर tracing के नाम से आपको यहाँ पर एक block दिखाई देगा और इसके just bugle में ही आप देख सकते हैं changes के नाम से भी आपको यहाँ पर एक block दिखाई दे रहे हैं तो इस वीडियो में हम इन दोनों ही blocks के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं नीचे की तरफ आप देखेंगे example के लिए हमने यहाँ पर एक offer letter का format लिया हुआ है और माल लिजे कि इस document को हम share करते हैं किसी other person के साथ तो वो हमारी file के साथ अगर कोई भी extra editing करता है तो उसको भी आप किस तरीके से इस option के माध्यम से trace कर पाएंगे अब जैसे माल लिजे हम यहाँ पर सबसे पहले option की बात करते हैं यहाँ पर आप देखेंगे जो सबसे पहला option है वो है track changes का इस पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा track change का track change वाले option पर जैसे आप click करेंगे तो हमारी इस file के अंदर हम अगर कोई भी extra editing करते हैं तो उसके बारे में हमें यहाँ पर पता चल जाएगा तो आपको इस बात का ध्यान रहे है कि जब भी आप file को save करें save करने से पहले आपको यहाँ पर track change का इस्तिमाल कर लेना है अब इसके बाद जैसे माल लीजे हम यहाँ पर अमन के नाम को हटा करके यहाँ पर कोई और नाम add कर लेते हैं जैसे माल लीजे हम यहाँ पर type कर देते हैं कमल जैसे हम यहाँ पर कमल type करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे right side में आपको यहाँ पर deleted का एक option दिखाई देगा deleted का आपको एक balloon दिखाई देगा जिसमें लिखा होगा कि अमन कुमार की जगा पर हमने यहाँ पर कमल कुमार add किया है और साथ के साथ आपको यहाँ पर time भी बता लेगा कि आपने इस changes को कप किया इसी तरीके से अगर कोई person आपकी file के साथ कोई भी editing करता है तो वो चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगे तो फिलाल माल लीजे हम यहाँ पर all markup को हटा करके यहाँ पर no markup को select करते है no markup को जैसे हम यहाँ पर select करेंगे तो आप देखेंगे हमारी file में जो भी changes होई है वो यहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रही है अब इसी तरीके से माल लीजे कि हम यहाँ पर date को भी change कर लेते हैं हम यहाँ पर date ले लेते हैं 12 1 जैसे हमने date change किया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर किसी तरीकी का कोई markup दिखाई नहीं दे रहा है आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर track change को activate किया हुआ है अगर कोई दूसरा person आपके track change वाले बटन पर क्लिक कर देता है तो क्लिक करते ही हमने जो भी यहाँ पर tracing लगाई थी वो यहाँ पर stop हो जाएगी तो यानि कि अगर आप इसमें कोई extra और editing करते हैं तो उसके बारे में आपको यहाँ पर बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा जैसे मालीजे हम यहाँ पर pin code को change कर देते हैं हमने यहाँ पर pin code में कुछ add कर दिया और add करने के बाद मालीजे अगर हम यहाँ पर markup वाले option पर जाकर के all markup को select करते हैं तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर date में modification किया था वो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है इसके लावा हमने नाम में modification किया था के बारे में भी हमें यहाँ पर पता चल रहा है लेकिन हमने जो pin code में यहाँ पर changes की थी वो यहाँ पर हमें पता नहीं चल रही है क्योंकि किसी ने आपके track change को यहाँ पर off कर दिया तो यहाँ पर आसानी से track change को off किया जा सकता है तो उसके लिए आप नीचे की तरफ आपको एक option दिखाए देगा lock tracing का lock tracing वाले option पर जैसी आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसे password से secure कर सकते हैं जैसे मालिजे हम यहाँ पर कोई भी password दे देते हैं और password देने के बाद हम यहाँ पर OK पर klik कर देते हैं ओके बटन पे क्लिक करने के बाद अब अगर कोई भी extra editing इसकेंदर की जाएगी तो उसके बारे में आपको यहाँ पर आसानी से पता चल जाएगा जैसे मालीजे हम इस offer के बाद यहाँ पर कोई extra word type कर लेते हैं मालीजे हमने यहाँ पर type कर दिया phd जैसे हम यहाँ पर phd type करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा जो markup था वो यहाँ पर red color से हमें mark करके represent कर रहा है इसी तरीके से अगर हम किसी line को select करके यहाँ से delete कर देते हैं तो जैसे हम यहाँ पर इसे delete करेंगे तो आप देखेंगे वो deleted item हमें यहाँ पर right side में balloons में represent कर रहा है और अगर आपके वी formatting इसमें कर लेते हैं जैसे माली जे हमने यहाँ नाम को select करके इसे bold कर दिया तो जैसे हम इसे bold करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर bold formatting आपको दिखाई दे रही है इसी तरीके से अगर आप किसी board को underline करते हैं तो underline की भी formatting आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है तो इस तरीके से आप अपने document को secure कर सकते हैं और यहाँ पर अगर आप track change वाले option पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर password देना होगा उसके बाद ही आप इस pressing को यहाँ पर turn off कर सकते हैं तो माल लीजे इस file के साथ हमने काफी सारी editing कर दी है अब यहाँ पर देखते हैं markups वाले सभी option को एक एक करके समझते हैं सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर पहला जो option आपको दिखाई दे रहा है all markup का तो all markup में आप देख सकते हैं जितने भी हमने editing की हैं वो सभी markup हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं अगर आप यहाँ पर simple markup को select करेंगे उस line के left side में आपको red color से यहाँ पर mark करके दिखा रहा है कि इन in lines के अंदर आपकी editing की गई है इसके अलावा अगर आप यहाँ पर no markup को select करते हैं तो आप देख सकते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके file के साथ कोई भी editing की गई है इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको एक option दिखाई देगा original का original वाले option पर जैसे आप यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको वो file दिखाई देगी जो आप यहाँ पर छोड़के गए थी यानि जो file आपने last time यहाँ पर save करने से पहले track change option का य इस पर आपको देखेंगे यहाँ पर okay का निशन आपको दिखाई दे रहा है जिसने सबसे पहला option आपको दिखाई दे रहा है comments का तो comment का use अभी फिलाल हमने अपने document पर नहीं किया है मैं एक बार comment का यहाँ पर use करके आपको दिखा देता हूँ मालीजे हम यहाँ से किसी word को select करते हैं मालीजे हमने इस वाली line को यहाँ पर select किया और यहाँ से new comments पर click कर दिया new comments पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ से हमारा जो comment का option था वो यहाँ से हट जाएगा इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर next option की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं insertation and deletion का आपको एक option दिखाई दे रहा है कि यानि हमने अपने document में जो भी data यहाँ पर insert किया है या जो भी हमने यहाँ पर delete किया अगर आप अपने document में particular किसी एक चीज़ को देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर show markup वाले option पर जाकर के जिस भी option को select करेंगे जैसे माले जैक comment को हम select करते हैं तो आप देख सकते हैं आपको keyword comment का option ही दिखाई देगा इसके अलावा बाकी की कोई भी markup आपको in balloons का show revision in balloons पर tick होने की वज़े से आप देख सकते हैं आपके right side में यह सभी changes आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं अगर हम यहाँ पर इस पर click करके next option को यहाँ पर हम select करते हैं show or revision line को तो इस से क्या होगा इस पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं हमार जो markup था यानि जो हमारा balloons था वो यहाँ से हट जाएगा और आपको इसी document में यहाँ पर आपको जो भी आपने changes की है वो आपको दिखाई देगी इसी तरीके से अगर में आपर तीसरी option की बात करें show only comments and formatting in balloons का अगर आप इस पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यहीं पर ही दिखाई देगी आप देख सकते हैं हमने जो भी delete किया था या जो भी हमने extra add किया था वो हमें इसी document में represent कर रहा है तो इस तरीके से आप यहाँ पर इन सभी options का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक और option दिखाई देगा reviewing Pains का इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो जो भी हमने अपनी फाइल के साथ यहाँ पर extra editing की है वो आपको यहाँ पर left side में एक dialog box में आपको दिखाई देगा और जितनी भी editing हमने यहाँ पर की है उसके numbers आपको यहाँ पर दिखाई देगे फिलाल हमने जो editing की है वह यहाँ 9 changes की है जो कि आपको यहाँ पर mark करके represent कर रहा है इसी तरीके से नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे आपको एक और option दिखाई देगा reviewing pants horizontal का इस पर जब आप click करेंगे तो वही changes आपको यहाँ पर horizontal में दिखाई देगी जिसमें आप देख सकते हैं आपकी date और timing भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी तो इस तरीके से आप यहाँ पर tracing option का use कर सकते हैं अब मालेजेस फाइल के साथ extra editing कर दी गई है और अब मैं चाहता हूँ कि इसे accept या reject करना है यानि जो भी changes इसमें की गई है उसमें से कुछ चीजों को मैं यहाँ पर accept करना चाहता सबसे पहले हमने जो भी यहाँ पर tracing लगाई है इसको हम यहाँ पर stop करेंगे तो stop करने के लिए आपको यहाँ पर track change वाले option पर जाना है और यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा lock tracing का इस पर आपको click करना है इस पर आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना वही password देन यहाँ पर आपका track change highlight हो गया, आप अगर track change को turn off करना चाहते हैं, तो इस पर जैसी यहाँ पर cake करेंगे, तो आपका track change यहाँ पर turn off हो जाएगा, इसके बाद अब बात करते हैं, हम लोग changes की, यानि accept and reject वाले option की, तो यहाँ पर आप देखेंगे, सबसे पहला option आपको दिखा करते हैं, और यहाँ पर सबसे पहला option हम select करते हैं, accept and move to next का, तो इसका benefit यह होगा, कि जैसे हम इस वारे button पर cake करेंगे, तो जो भी हमने यहाँ पर changes की थी, वो यहाँ पर accept हो जाएगी, और accept होने के बाद, यह automatically हमरी next changes पर jump कर जाएगी, यानि यहाँ से यह change हो गया, और उ same option दिखाई देंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको reject and move to next का, यानि इस वाले button पर अगर आप click करेंगे, तो जो भी यहाँ पर comment हमने add किया है, वो comment यहाँ पर reject कर दिया जाएगा, और यह move हो जाएगा next option पर, तो इस पर हम एक बार आपको click करके दिखा देते हैं, जैसे हम इस change को accept करेगा, और यह next वाले editing पर move नहीं होगा, तो जैसे हम इस पर click करते हैं, तो आप देख सकते हैं, हमारी changes यहाँ पर accept हो गई है, बट यह move नहीं हुई है next पर, इसके अलावा, अगर आप next वाले को reject करना चाहते हैं, तो same उसी तरीके से अगर आप reject change पर click करेंगे, तो all changes का, यानि कि अगर आप इस वाले option पर click करते हैं, तो आपकी document में जितनी भी changes की गई है, वो सारी की सारी एक बार में यहाँ पर accept हो जाएगी, और इसके बाद आप देखेंगे, आपको यहाँ पर एक और option दिखाई देगा, accept all changes and stop tracking, तो यानि कि अगर आप इस पर click करते ह हैं, तो आपकी जितनी भी यहाँ पर changes की गई है, उन सभी को यह accept कर लेगा, और आपकी जो भी tracking हो रही थी, उसको यहाँ पर stop कर देगा, इसी तरीके से अगर हम reject वाले option पर जाते हैं, तो वहाँ पर भी आपको यही दोनों option दिखाई देते हैं, इन दोनों option का आप पर previous और next का भी एक option आपको दिखाई दे रहा है, अगर आप यहाँ पर next वाले बटन पर click करेंगे, तो आप देख सकते हैं, अभी हमारा जो cursor है, वो यहाँ पर blink कर रहा है, जैसे में आप next वाले बटन पर click करेंगे, तो आप देख सकते हैं, यह automatic यहाँ पर jump कर जाएगा, अब आप इसे accept करना चाते हैं, या फिर आप इसे reject करना चाते हैं, उसका chain आप यहाँ से कर सकते हैं, माले जब फिलाल के लिए मैं इसको भी यहाँ पर छोड़ रहा हूँ और मैं इसे next करता हूँ, next बटन पर जैसी मैं click करूँगा, तो यह इसे छोड़ करके, अगले वाल से PhD पर बहुँच जाएगा, और उसके बाद आप इसे accept या reject कर सकते हैं, तो माल लिजए हम यहाँ पर reject वाले option पर चले जाते हैं, और यहाँ नीचे की तरफ हम इस वाले option को यहाँ पर select कर लेते हैं, reject all changes and stop tracking का, इस पर जैसे हम यहाँ पर click करेंगे, तो आप देख सकते है हमारी जो भी हमने extra editing इसमें की थी अपनी file के साथ, वो सारी के सारी editing यहाँ से reject कर दी गई है, और हमारी file में अगर हमने track change को यहाँ पर turn off नहीं किया होता, तो यह automatic उसको turn off भी कर देता, हमने अपने case में आपड़ track change को पहले से ही turn off कर रखा था, तो दोस्तों इस तरीके स आप MS Word के track change and changes block के option का यहाँ पर use कर सकते हैं, आज हम आपको review tab के compare block के सभी options की जानकारी दे रहे हैं, पिछली वीडियो में हमने आपको MS Word में tracking करना बताया था, जिसकी सायता से आप document में होने वाली editing को track कर सकते हैं, और साथ ही document में वे changes को accept या फिर उसे reject कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको दो document का comparison करना और combine करना बता रहे हैं, जिससे आप आसानी से समझ सकते हैं कि आपके document में क्या changes हुए हैं, आईए देखते हैं यह option कैसे काम करता है, MS Word में compare option का use करने के लिए आपको जाना है review tab पर, review tab पर जाने की बाद आप देखेंगे, यहाँ पर compare का एक block दिखाई देगा, इस पर जैसे आप click करेंगे, तो यहाँ पर आपको दो option दिखाई देएंगे, सबसे पहला option आपका compare और दूसरा आपका option है combine, तो सबसे पहले हम compare को समझते हैं, हम compare पर जैसे click करेंगे, click करते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक dialogue box open हो जाएगा, और सबसे पहले आप देखेंगे, यहाँ पर लिखाया original document और यहाँ पर आप देखेंगे revise document, तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपनी original document को select कर लेते हैं, अगर आपने recently in files को पहले open कर रखा है, तो आप इसके drop down पर click करके, यहाँ से अपनी file को select कर सकते हैं, अगर आप यहाँ पर file को search करके represent करना चाहते हैं तो उसके लिए आप देखेंगे आपको यहां पर एक folder का option दिखाई देगा इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आपके सामने डियालोग box उपन हो जाएगा और जहां पर भी आपकी file रखी है आप उसे यहां पर मतलिक क्लिक कर लेंगे तो माली जैं हमारी जो file है वह हमनेucht यहाँ पर हमने और यहां पर हमने अरुपर लेट के नाम से यह फाइल'S पर और यहांसरा कर यहां छैट करेंगे और इसके बाद यहां उसके बार यहां document की जगा पर revise document की file select हो गई है और revise document की जगा पर original file select हो गई है तो उसके लिए आप यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक arrow दिखाई देगा इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यह automatically exchange हो जाएगी तो फिलाल हम इसे वापस से जैसा था वैसा ही कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप सामने यहाँ पर कुछ नॉटिफैशन में यहाँ पर कले कर ना है जासी आप यहाँ पर क्लेक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर compare document आपको दिखाई दे जाएगा और इसके just right side में आप देखेंगे आपको यहाँ पर original document दिखाई देगा और इसके just नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको revised document दिखाई देगा और यहाँ पर आप देखेंगे आपका compare document आपको दिखाई दे रहा है यानि कि जितनी भी files में हमें changes की थी उन सभी के आगे आगे आप देखेंगे red line आपको दिखाई दे रही है इसके बाद आप यहाँ पर tracking वाले block में जाएंगे और यहाँ से अगर आप simple markup की जगा यहाँ पर all markup पो select कर लेंगे तो आप देखेंगे आपकी file के अंदर जितनी भी changes की गई है वो changes आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है इसके अलावा left side में आप देखेंगे आपको यहाँ पर 8 revisions दिखाई देंगे यहाँ आठ changes आपको दिखाई देंगी और इसमें आप देखेंगे आपके सामने hide source document का एक option दिखाई देगा अगर हम इस वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो होगा क्या हमारा जो source था जो भी हमारे सामने दोनों की दोनों file दिखाई दे रहे थी comparison के अंदर वो यहाँ पर hide हो जाएगे इसी तरीके से अगर आप इस प show revised का तो जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपको इस तिर्फ revised document आपको दिखाई देगा यानि जो भी change document है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा और इसके अलावा जो last option है आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option मिलता है show both का इसका मतलब है कि यहाँ पर जैसे आप click करें कि आपके files के साथ क्या कैच छिडखानी की गई है अब इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर combine की तो combine option का use करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले इस वाले फाइल को यहाँ से cut कर देते हैं और यहाँ पर इसे फिलाल हम save नहीं करेंगे cut करने के बाद हम वापस से compare वाल को select किया और यहाँ से हम revise को select करेंगे select करने के बाद यहाँ पर okay बटन पर click करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक message आजाएगा कि your document of a letter date original यानि आप जो combine करना चाहते हैं वो आप इसी file को combine करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है आप continue with merge पर simply click कर देना जैसे में आप continue with merge पर click करेंगे तो आप देखेंगे जैसे हमारा compare document open हुआ था as it is आप देखेंगे combine document भी हमारा उसी तरीके से open हो जाएगा यानि इसका जो use है वो basically क्या है कि यह दोनों file को combine करके आपको एक साथ represent कर रहा है और वही same काम हमारा compare भी कर रहा था इसके बाद आप चाहें तो इसमें आप अपने हिसाब से कुछ changes को accept या फिर reject भी कर सकते हैं अब यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो date थी वो एक एक दो हजार तेज थी और उसके बाद जो changes की गई है वो 2220 changes की गई है आप इसको select करके यहाँ पर आपको दिखाई देगा accept and reject का एक option अगर आप यहाँ पर reject पे click करेंगे तो जो भी हमारी यहाँ पर editing की गई है extra वो यहाँ से reject कर दी जाएगी जैसे में आप reject पे आपको एक बार click करके दिखा देते हैं तो आप देखेंगे हमारी वो date यहाँ से remove हो चुकी है अगर आप इससे accept करना चाहते हैं तो जैसे आप accept वाले बटन पे click करेंगे तो आप देखेंगे अमन कुमार की जगा पर यहाँ पर कमल कुमार आपको accept हो करके दिखाई दे जाएगा इसी तरीके से अगर आप next बटन का use करेंगे तो next बटन की मदद से आप change किये गए अगले वाले option तक पहुंच सकते हैं और अगर आप previous बटन पे click करेंगे तो जो भी पिछली हमारी changes है यह आपको वहाँ पर लेके चली जाएगे तो इस तरीके से आप accept या reject कर सकते हैं और अपने documents को यहाँ पर combine कर सकते हैं आज हम आपको review tab के protect block के restrict editing option की जानकारी दे रहे हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि आप अपने document में formatting और editing restrict कैसे कर सकते हैं यदि आप चाते हैं कि आपके data में आपके अलावा कोई और किसी भी तरह की editing या formatting ना कर पाए तो Microsoft ने हमें सुविदा दी है कि हम अपने document को पूरी तरह से secure बना सकें चलिए हम आपको बताते हैं कि आप अपने word document को password से कैसे सुनक्षित करेंगे आप देखेंगे example के लिए हमने यहाँ पर एक document लिया हुआ है और अगर आप अपनी document को protect करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जाना है review tab पर और review tab पर जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक option दिखाए देगा restrict editing का इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करती है आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफी सारे option आपको दिखाए देजाएंगे जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाए देगा formatting restrictions का अब formatting restriction का मतलब यह है कि अगर आप चाहते हैं कि आप अपने document में किसी भी तरह की कोई भी formatting को allow नहीं करना चाहते हैं तो आप इस वाले box पे टिक कर देगे अब इससे होगा क्या कि आपके document में अगर कोई bold italic underline या किसी भी तरह की कोई color formatting करना चाहेगा तो वो formatting इसमें नहीं किये जा सकती है इसके बाद next option के अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर next option है हमारा editing restrictions अब editing restrictions क्या चीज़ है यहाँ पर देखेंगे लिखा है कि allow only this type of editing in the document मतलब इसमें आप allow कर सकते है user को कि वो इस तरह की editing कर सकता है इसके अलावा कोई और editing नहीं कर सकता है जैसें checkbox पे click करे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक drop down दिखाई देगा इस पर जैसे आप करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर चार option दिखाई देगे जिसमें सबसे पहरा option आपको दिखाई देगा track change का track change को select करने से होगा क्या कि आपके document में अगर कोई किसी तरह की editing करे हैं तो आपके document में केवल comments add किया जा सकता है इसके अलावा कोई और editing नहीं की जा सकी तो next option की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है filling in forms यानि कि अगर आपने document में किसी भी तरीकी का कोई form create किया हुआ है और आप चाहते हैं कि user केवल उस form को fill कर स किसी भी तरह की कोई भी changes नहीं की जा सकेगी नहीं track change किया जा सकेगा नहीं comments का use किया जा सकेगा नहीं किसी तरह की कोई भी formatting की जा सकेगा तो यहाँ पर हम फिलाल no changes read only को select करेंगे और इसके नीचे की तरह आप देखेंगे आपको एक और option दिखाई देगा expectation optional का अब part of the document and choose user who are allowed to freely edit them इसका मतलब यह हुआ कि आप यहाँ पर अपने document में किसी पार्ट को select करके allow करना चाहते हैं कि जो user हो वो उस पार्ट में change कर सके इसके अलावा आपके और किसी पार्ट में वो change ना कर पाए तो वो भी option आप यहाँ पर use कर सकते हैं अमालेजी हम इस वाले page पर कोई भी allow नहीं देना चाहते हैं कि हम नहीं चाहते हैं कि इसमें किसी तरह टी कोई changes हो इसके नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर देखे हमने एक और document create किया हुआ है तो हम इसमें चाहते हैं कि इसके पहले वाले जो question है इसके और scroll करके नीचे की तरफ आ जाना है और नीचे की तरफ आने के बाद मालीजे हम यहाँ से इस पूरे के पूरे matter को select कर लेते हैं कि इस पूरे matter को जो हमारा user हो वो इसको change कर पाए इसके अलबा और थोड़ा सा नीचे आते हैं नीचे आने के बाद मालीजे हम इस वाले matter को यहां पर select कर लेते हैं, ध्यान रहे कि आपको control को दबा के रखना है, तभी आप एक साथ काफी सारे taxes को, या काफी सारे document को select कर पाएंगे, तो माली जगा पर यहां पर permission दे दी है, कि हम तीनों जगा पर चाहते हैं कि यहां पर editing की जा सके, और इसके अलावा मेरे पूरे document में कहीं पर भी कोई भी editing ना हो, तो उसके लिए आप यहां पर इन तीनों को select करके, यहां पर आप देखेंगे, आपको एक option दिखाई देगा, everyone का, इस everyone वाले option को आप select कर लीजे, everyone को select करने के बाद, यहां पर हम select करेंगे, yes, start enforcing protection इस पर click करेंगे, इस पर click करने के बाद पर एक dialogue box उपन हो जाएगा, और यहां पर आपको अपना password input कर रहें, जैसे माल दीजे हम यहां पर password देते हैं, और नीचे की तरफ हम confirm password देख करके, यहां पर OK बटन पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, हमने जिस document को allow किया था, वो यहां पर आप देखेंगे, highlight हो जाएग यहां पर आप देखेंगे हमारे सामने, तीन option आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई देगा, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाई दे रहा है, highlights, the reason, I can edit, मतलब, अगर हम इस पर tick mark रखते हैं, तो हमने जिस document को permission दी थी, कि हम उसमें editing कर सक आपकें, वो सभी document यहां पर आप देखेंगे, highlight हो जाएंगे, हमने तीन documents को यहां पर allow किया था, तो तीनों के तीनों documents आपको यहां पर highlight होकर के दिखाई दे रहे हैं, अगर आप किसे highlight नहीं रखना चाते हैं, तो आप इस stigma को यहां से हटा दीजे, आप पर यहां से हट इसके बाद आप देखेंगे, ऊपर की तरफ आपको एक option दिखाई देता है, find net reason, अब माल लिजे हमें कैसे पता चले कि हम किस document में editing कर सकते हैं, और किस document में editing नहीं कर सकते हैं, तो यहां से हटा दिया है, अब इसके बाद आप देखेंगे, जैसे miss वाले option पर click करेंगे, त इसके अंदर हम editing कर सकते हैं, जिसकी हमने permission यहां पर do हुई है, इसके बाद जैसे हम वापस से find next पर click करेंगे, तो यहां हमें अगले वाले document पर jump करा देगा, जिसके अंदर हम edit कर सकते हैं, और उसके बाद वापस से अगर आप find next पर click करेंगे, तो आप देखेंगे, तो य एक्स ऑप्शन है वो है शो और रीजन आइकन एडिट का इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो इससे होगा क्या यानि जिन डॉक्यूमेंट को हमने यहापर परमिशन दे रखी थी कि हम उसमें एडिट कर पाएं वो सभी के सभी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आप देखेंगे ह आसानी से हमारा डॉक्मेंट यहाँ पर एडिट किया जा रहा है और इसके अलावा अगर माल लीजे हमें यहाँ पर किसी टेक्ष्ट को सेलेक करके होन टैब में जाकर करके यहाँ से इसे बोल्ड या इटैलिक करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह का इसको यहांसे हम इटादे हैं इसे अटाने के बाद हम यहां पर यह स्टार्ट इंफोर्शिंग पर वापस से क्लिक करेंगे और फिर से यहां पर पासवर्ड दे करके इसको सेफ करतेंगे animal जिँ milk 버ld करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं home वो सारी formatting यहाँ पर unhide हो चुकी है आप यहाँ पर चाहिए आप color feel करना चाहिए चाहिए आप इसे bold करना चाहिए italic करना चाहिए underline करना चाहिए तो आप आसानी से उसके अंदर editing यहाँ पर कर सकते हैं या फिर इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ extra type भी करना चाहिए तो वो भी आप यहाँ पर type कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप अपने document को protect कर सकते हैं और आप अपने document में कुछ part को यहाँ पर allow भी कर सकते हैं कि कोई भी user उसमें अगर edit करना चाहिए या उसके अंदर किसी भी तरह की कोई formatting करना चाहिए तो आप उसको यहाँ पर allow कर सकते हैं आज हम आपको review tab के ink block के option की जानकारी दे रहे हैं MS Word में draw tab के द्वारा उप्योग किये जाने वाले सभी digital pen या फिर highlighter को hide ink की सायता से छुपाने के लिए या फिर उसे permanent हटाने के लिए यूज किया जाता है आईए जानते हैं इसका उप्योग कैसे करते हैं hide ink का उप्योग करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ paragraph को insert कर लेते हैं तो यहाँ पर हम is equal to randrand कमांड डाल करके कुछ paragraph को लेने के बाद आपको जाना है यहाँ पर draw टैब में draw टैब में जाने के बाद आप देखेंगे आपको काफी सारे options दिखाई देंगे जिसमें आपको tools भी दिखाई देंगे, pens भी दिखाई देंगे add pen का भी आपको option दिखाई देगा और यहाँ पर insert का भी option दिखाई देगा और convert का भी option आपको दिखाई देगा basically हमने इन सभी option के एक proper video बनाई हुई है जिसमें हमने एक एक करके इन सभी option को यहाँ पर cover किया है तो इस video में हम cable review tab के hide ink के बारे में जानेंगे कि आप इसका उपयोग किस तरीके से कर सकते है तो इसका उपयोग करने के लिए सबसे पहले हमें draw tab में जाने के बाद यहाँ पर किसी भी pen को select करके हमें अपने document में उस pen को यहाँ पर draw करना हो माल लिजे हम study purpose के लिए इस pen को sketch को हम draw कर लेते हैं और कुछ highlighters का भी यहाँ पर हम use कर लेते हैं अब इन highlighters को इन pens को हटाने के लिए आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर eraser का एक option होता है इस पर जैसे हम click करके यहाँ पर इस पर click करेंगे या CC select करेंगे तो यह automatically यह document हमारा erase हो जाएगा लेकिन माल लीजे अगर हमने किसी highlighter का यहाँ पर use किया है या फिर हमने किसी pen का यहाँ पर use किया है समझाने के लिए और अब हम यह नहीं चाहते हैं कि हमने जो भी highlight यहाँ पर किया है या फिर जो भी हमने pens का यहाँ या कोई सीवी sketch का हमने यहाँ पर use किया है वो यहांसे हटे, केवल हाइड हो जाए, कुछ समय के लिए तो उसके लिए आप यहांपर review tab में जाएंगे review tab में सबसे last में आपको एक option दिखाई देगा यहांपर ink का और ink पर जैसे आप ख्लिक करेंगे तो आपको यहांपर एक option दिखाई देगा height ink का इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके पूरे document में जितनी भी inks हमने यहाँ पर use की थी जितनी भी digital inks का हमने यहाँ पर use किया था वो सभी के सभी inks यहाँ पर height हो चुके हैं और अगर आप उसे वापस से unhide करना चाहते हैं तो आपको वापस से उसी option पर जाना है यहाँ पर टेक करके जैसे आप यहाँ पर hide inks पर वापस से केक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जितने भी highlights यहाँ पर inks थे यानि digital inks थे वो सभी के सभी यहाँ पर आपको represent हो जा जाते हैं कि जितने भी हमारे पास यह inks हमने यूज किये है वो सभी के सभी inks एक बार में delete हो जाए तो उसके लिए आपको जाना है आप पर review tab पर और review tab में जाने के बाद आपको वापस से hide inks पर click करना है और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक option दिखाई देगा delete all ink in document का इस पर जैसी आप यहां पर click करेंगे तो आपके पूरे documents में जहां जहां पर भी आपने inks का या highlighter का यहां पर use किया हुआ है वो सभी के सभी यहां से remove हो जाएंगे तो इस तरीके से आप MS Word में hide inks का use कर सकते हैं अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like comment share जरू कीजेगा धन्यवाद